एक आदमी जो कॉलेज का लेक्चरर भी है और लालू प्रसाद यादव का हनुमान भी है, bhola yadav कौन है? तो इसका जवाब सिर्फ इतने से जान लीजिए कि एक आदमी जो लालू प्रसाद यादव अगर जेल में जाते हैं तब भी गेट तक उनके साथ जाता है, और अगर लालू प्रसाद यादव व्हील चेयर पर बैठकर अस्पताल पहुंचते हैं तब व्हील चेयर चलाने वाला भी वही होता है। अगर lalu yadav जेल से बाहर निकलते हैं तब गेट पर उनसे मिलने वाला सबसे पहला व्यक्ति वही bhola yadav होते हैं। bhola yadav ऐसे आदमी हैं जिनको लालू प्रसाद यादव का परिवार का कोई भी व्यक्ति bhola yadav नहीं कहता, बल्कि भोला बाबू कहता है। लालू प्रसाद यादव का ऐसा हनुमान जिनके बारे में कहा जाता है कि अगर bhola yadav ने कह दिया कि कोई बात गलत है तब लालू प्रसाद यादव उस बात को कभी काटते नहीं हैं। जिस वक्त लालू प्रसाद यादव अकेले होते हैं उस वक्त भी लालू प्रसाद यादव के पीछे उनके हनुमान हमेशा खड़े रहते हैं। कहा जाता है कि तेजस्वी यादव भले ही पूरी पार्टी चला रहे हों, लेकिन अगर भोला बाबू ने कह दिया कि पार्टी के अंदर यह फैसला लिया जाना चाहिए या यह फैसला गलत है, तब तेजस्वी यादव भोला बाबू की बात को काटने की हिम्मत नहीं करते। भोला बाबू की हैसियत लालू प्रसाद यादव के परिवार में क्या है, इसका अंदाजा आप सिर्फ इतने से लगाइए कि जब lalu yadav जेल में जाते हैं या फिर बीमार होकर अस्पताल पहुंचते हैं तब भले ही परिवार का सदस्य हो ना हो, लेकिन bhola yadav जरूर होते हैं। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। यह वीडियो रैपिडो के द्वारा प्रायोजित है। क्या आप कॉलेज या ऑफिस अपनी बाइक पर जाते हैं और एक्स्ट्रा पॉकेट मनी कमाना चाहते हैं? रैपिडो पर अपनी बाइक लिंक करके कैप्टन बनिए और राइड शेयर करके कॉलेज या ऑफिस जाइए। इसके साथ ही कॉलेज या ऑफिस के बाद भी रैपिडो पर राइड लेकर आप 100 रुपया प्रति घंटा कमा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए नीचे जो नंबर है उस पर मिस कॉल दीजिए या अपने एंड्रॉयड फोन को खोलिए, प्ले स्टोर में जाइए और रैपिडो कैप्टन ऐप डाउनलोड कीजिए, डॉक्यूमेंट्स अपलोड कीजिए और उसके बाद से राइड करना शुरू कीजिए। अब वापस आते हैं हम bhola yadav पर। तेजस्वी यादव से या कह लीजिए कि राजद से बगावत करने वाले गुलाब यादव ने कहा था कि जब तक 10 नंबर में दलाल सब बैठते हैं तब तक तेजस्वी यादव कभी मुख्यमंत्री नहीं बन सकते। इसके बाद गुलाब यादव ने सीधे कहा था कि भोलवा सब जब तक रहेगा तब तक कुछ नहीं हो सकता। भोला बाबू से जब गुलाब यादव ने टक्कर लिया तब गुलाब यादव 6 साल के लिए राष्ट्रीय जनता दल से बर्खास्त कर दिए गए। भोला बाबू के ऊपर किसी ने उंगली तक नहीं उठाया और यह bhola yadav के ताकत का एक प्रमाण है कि उनके खिलाफ पार्टी का एक पूर्व विधायक चिल्ला चिल्ला कर बोलता है, लेकिन पार्टी का एक आम कार्यकर्ता भी भोला बाबू की तरफ देखने का हिम्मत नहीं जुटाता।
भोला बाबू के बारे में कहा जाता है कि भोला बाबू को निर्देश देने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ लालू प्रसाद यादव को है और लालू प्रसाद यादव को छोड़कर भोला यादव को कोई अन्य व्यक्ति निर्देश नहीं दे सकता है, चाहे वह लालू प्रसाद यादव के प्रिय बेटे और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ही क्यों ना हो। राबड़ी देवी से लेकर लालू प्रसाद यादव के परिवार के तमाम लोग भोला यादव को भोला बाबू भोला बाबू कहते हैं। कहा जाता है कि भोला यादव लालू प्रसाद यादव के इतने करीब हैं कि अगर लालू प्रसाद यादव एक तिनका भी तोड़ते हैं तो भोला यादव को इसके बारे में मालूम होता है कि हाँ, लालू प्रसाद यादव ने फलनवा दिन को कोई तिनका तोड़ा था। और जब लालू प्रसाद यादव रेल मंत्री हुआ करते थे, जिस दौरान नौकरी देने के नाम पर घोटाला हुआ और आरोप लगा है कि लालू प्रसाद यादव ने जमीन लेकर नौकरी बांटी है, तब 2004 से लेकर 2009 तक भोला यादव तत्कालीन रेल मंत्री लालू प्रसाद यादव के ओएसडी हुआ करते थे। भोला यादव ऐसा नहीं है कि सिर्फ राजनीति से जुड़े हैं, बल्कि फतुहा के पास एक कॉलेज है जिसमें भोला यादव गेस्ट लेक्चरर के तौर पर काम भी करते हैं, या फिर आप कह लीजिए कि छात्रों को पढ़ाते भी रहे हैं। अगर राजनीतिक हैसियत की बात करें तो कहा जाता है कि लालू प्रसाद यादव के परिवार में और राष्ट्रीय जनता दल में राजनीति से जुड़ा हुआ अगर कोई भी फैसला लेना हो और भोला बाबू अगर एतराज जता दिए तो फिर उस पर काम आगे नहीं बढ़ पाता है। 2020 तक भोला यादव राष्ट्रीय जनता दल के विधायक हुआ करते थे, लेकिन 2020 में चुनाव हार गए थे। भोला बाबू इसके पहले राष्ट्रीय जनता दल की टिकट पर बहादुरपुर विधानसभा क्षेत्र से विधायक थे, जो कि darbhanga जिले में पड़ता है और darbhanga ही उनका गृह जनपद भी है। एक और बात कही जाती है कि लालू प्रसाद यादव के साथ तमाम नेता आते रहे और वह करीबी बनते रहे और फिर समय के साथ दूर होते रहे, लेकिन लालू प्रसाद यादव के हनुमान भोला यादव जब एक बार लालू प्रसाद यादव के पीछे खड़े हुए तो अब तक खड़े ही रह गए। मतलब कि उसके बाद लालू प्रसाद यादव जहां जाते हैं वहां भोला यादव साथ में रहते हैं। अगर केस की सुनवाई हो और परिवार का कोई सदस्य ना हो, फिर भी वहां पर भोला यादव बतौर परिवार के सदस्य अकेले खड़े रहते हैं। भोला बाबू की अगर कृपा किसी राष्ट्रीय जनता दल के नेता पर पड़ जाए तो माना जाता है कि राष्ट्रीय जनता दल का टिकट मिलना कंफर्म हो गया है, क्योंकि भोला यादव जिसकी तरफ इशारा कर देंगे उसका टिकट कहा जाता है कि कभी राजद में कट ही नहीं सकता है। अब उसी भोला बाबू के ऊपर आज इनकम टैक्स और सीबीआई ने मिलकर छापा मारा है, छापेमारी चल रही है और भोला यादव को दिल्ली में हिरासत में ले लिया गया। बाकी आगे इसके संबंध में और कुछ अगर अपडेट आएगा, कुछ जानकारी आएगी कि क्या कुछ पूछताछ में मालूम पड़ा है और क्या वाकई कुछ घोटाले से जुड़ा हुआ हासिल हुआ है, तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए और अगर YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे पीछे खड़े हैं विशाल और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।